हेलो दोस्तों, मैं हूं जहीर, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel cap of education. आपका मेरे इस चैनल पर फिर से एक बार स्वागत है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं a child is born से इंपॉर्टेंट जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं उन सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को यहाँ पे मैं बताऊंगा और आपको समझाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं, एक एक क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपको एक फ़ोटो नज़र आ रहा है, एक फीमेल का फ़ोटो है, इनका नाम है जर्मन ग्रीर। जर्मन जर्मन ग्रीर कौन है? तो a child is born की जो राइटर हैं उन्हीं का नाम है जर्मन ग्रीर। आप ये बात याद रखें। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है a child is born has been written by. तो अभी हम लोगों ने देखा है ना, यहाँ पर रिटन बाय मतलब क्या चाइल्ड चाइल्ड is born किसने लिखा है। Option number A John Donne, option number B Germaine Greer, option number C Siga Noya और option number D Bertrand Russell. तो अभी हम लोगों ने देखा है एक महिला का फोटो जर्मन ग्रीर का, यानी कि a child is born जो लिखा गया है जर्मन ग्रीर के द्वारा लिखा गया है। Option number B is the right answer. चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो है Germaine Greer was born in. Germaine Greer का जन्म कब हुआ? बॉर्न मतलब जन्म, है ना, तो जर्मन ग्रीर का जन्म कब हुआ? ऑप्शन नंबर ए है 1845, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल गलत है। ऑप्शन नंबर बी है 1936, ये भी गलत है। ऑप्शन नंबर डी है डी 1842, यानी कि ये भी गलत है। तो बचा कौन? बच गया ऑप्शन नंबर सी और यही सही है, यानी कि 1939 में जर्मन ग्रीर का जन्म हुआ था। चलिए अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है a child is born is a या एन डैश, यानी कि a child is born जो है वो क्या है, है ना, वो अ नॉवेल नहीं, नॉवेल बिल्कुल नहीं है। अ शॉर्ट स्टोरी नहीं, शॉर्ट स्टोरी भी नहीं है। और ड्रामा, ड्रामा भी नहीं है। तो बचा कौन? एसे, यानी कि a child is born is an essay. A child is born क्या है? तो एक एसे है। तो तीन क्वेश्चन हमारा हो गया है कंप्लीट और आपको याद भी हो गया होगा। अब हम लोग देखते हैं question number four. Question number four है Germaine Greer belongs to. Germaine Greer कहाँ से बिलोंग करती थी, है ना, वो कहाँ से हैं ये पूछ रहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए है अमेरिका से, नहीं नहीं अमेरिका से बिल्कुल नहीं है। इंडिया, ना जी ना, इंडिया से भी ना है। नेपाल से भी बिल्कुल ना है। तो फिर से बचा कौन? फिर से बचा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Germaine Greer belongs to Australia. Option number C is the right answer. चलिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। यहां पर क्वेश्चन नंबर फाइव है in dash societies the whole matter of pregnancy is a celebration. कौन से सोसाइटी में जो प्रेगनेंसी का, जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती थी तो वो जो हमें वो जो एक समय होता था ना, तो उस समय जो है फैमिली के सभी लोग जो है ना उनके लिए एक सेलिब्रेशन जैसा होता था, सभी लोग बहुत खुश होते थे। ठीक है, ये पूछ रहा है। Option number B modern, Option number C eastern, option number D none of these. None of these नहीं, इसमें से कोई है। तो आपको फोटो से पता चल रहा है क्या, ये एक ट्रेडिशनल सोसाइटी का फोटो है, है ना, हम लोग जैसे रहते हैं ना उस टाइप का ये फोटो है, ठीक है। तो ट्रेडिशनल सोसाइटी में ही ऐसा होता है कि वो जो एक समय होता है ना, ये बहुत ही अच्छा समय होता है, बहुत ही सेलिब्रेशन का समय होता है। यानी कि in traditional society the whole matter of pregnancy celebration in traditional society. Option number B is the right answer. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है इन बांग्लादेश, इन एक मिनट, हाँ, in Bangladesh Roopthaka, Roopthaka is a kind of. Roopthaka किसे कहते हैं बांग्लादेश में, ये पूछ रहा है, है ना। ऑप्शन नंबर ए है fairy tales, option number B है सैड सॉन्ग, या फिर ऑप्शन नंबर सी है एस ए, या फिर डी यानी ऑल। तो यहाँ पे आपको फोटो नजर आ रहा है, इसमें बहुत सारी परियों का फोटो है, है ना। तो परियों की जो कहानी होती है ना उसको ही फेरी टेल्स कहते हैं और बांग्लादेश में इसे रूपथाका कहते हैं। समझ में आया ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number B, B sorry A जो है इसका सही आंसर होगा, in Bangladesh Roopthaka is a kind of fairy tales. चलिए, तो आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। तो चलिए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है visiting mother's house, visiting mother's house during pregnancy is one of the dash of pregnancy. यहां पे बोल रहा है कि जब विजिटिंग यानी कि मद-, अ, माँ के घर जब, अ, जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती थी तो उस टाइम में जब वो अपने माँ के घर जाती थी ना तो वो उनके लिए कैसा होता था। तो ऑप्शन नंबर ए है पार्टी, ऑप्शन नंबर बी है टाइम, ऑप्शन नंबर सी है एस से बच गया रिवार्ड, यानी कि visiting mother's house during pregnancy is one of the reward, है ना। वो उनके लिए कैसा होता था, रिवार्ड। यहाँ पे रिवार्ड का फोटो भी नजर आ रहा होगा, उपहार, है ना। तो ये था क्वेश्चन नंबर सेवन। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है इन सम सोसाइटीज, कुछ सोसाइटी में women are not accepted, accepted, women को एक्सेप्ट नहीं किया जाता था the member of the family, family के मेंबर के रूप में, है ना, उनको फैमिली के मेंबर के रूप में एक्सेप्ट नहीं किया जाता था, है ना। अनटिल, यहां पर अनटिल लिखा हुआ है, अनटिल जब तक कि वो they dash to a child, मतलब ऑप्शन नंबर बी में टेक रेस्ट नहीं होगा, गिव मनी जब तक कि वो पैसा नहीं दे ऐसा नहीं है, टीच ये भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि गिव बर्थ। अब इसको अच्छे से समझ लेना, इन सम सोसाइटीज, कुछ सोसाइटीज में women are not accepted, accepted उनको एक्सेप्ट नहीं किया जाता था the member of the family, family के मेंबर के रूप में, जब तक कि वो जो है ना गिव बर्थ यानी बच्चे को, कोई एक बच्चे को जन्म नहीं दे देती थी तब तक उन्हें जो है ना फैमिली के मेंबर के रूप में नहीं समझा जाता था, है ना। बहुत से ऐसे सोसाइटी में होता था। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है the female eunuch has been written by. ये जो काम है, ये जो वर्क है, वो किसके द्वारा लिखा गया है ये बुक, वो पूछा जा रहा है। कमला दास, सीगानोया, जर्मन ग्रीर या जॉन कीट्स। तो हम लोग जब जर्मन ग्रीर का प्रोज पढ़ रहे हैं तो उन्हीं के द्वारा लिखा गया होगा ना, उन्हीं का, उन्हीं के द्वारा जब ये a child is born लिखा गया है तो ये किसके द्वारा लिखा गया है, ये भी उन्हीं के द्वारा लिखा गया है। जर्मन ग्रीड इसका जो है सही आंसर होगा, है ना, याद रखेंगे। चलिए नौ क्वेश्चन हो गया है, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है garlands of dash were given to a new baby. Garlands मतलब हो गया माला, है ना, हार। एक हार दिया जाता था न्यू बेबी यानी नए बच्चे को दिया जाता था। किस चीज का हार दिया जाता था वो पूछ रहा है। चिली एंड गार्लिक यानी मिर्ची और लहसुन का तो ना जी ना। टर्मरिक एंड चिली यानी हल्दी और मिर्ची का तो नहीं, ये भी नहीं देते थे। गार्लिक एंड टर्मरिक यानी हल्दी, लहसुन और हल्दी का तो हाँ, ये सही आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका सही आंसर है। यहाँ पर आपको फोटो नजर आ रहा होगा लेकिन फोटो में शायद अदरक है, ठीक है ना, तो अदरक नहीं हल्दी। चलिए अब हम लोग देखते हैं question number eleven. Question number eleven है Germaine Greer is a famous. Germaine Greer जो है वो क्या चीज़ के लिए फेमस थी? स्टोरी राइटर, वो स्टोरी राइटर नहीं थी, feminist writer is a famous, वो क्या चीज़ थी तो एक फेमिनिस्ट राइटर, नॉवेलिस्ट नहीं थी, पोएटिस्ट नहीं थी, फेमिनिस्ट राइटर। फेमिनिस्ट यहाँ पे फोटो से नजर आ रहा हो, बहुत सारे महिलाओं का फोटो है, यानी कि वो जो है ना महिलाओं के विषय में लिखा करती थी, इसीलिए उन्हें क्या कहते हैं, फेमिनिस्ट राइटर कहते हैं, है ना। वो इस चीज़ के लिए वो जो है जर्मन ग्रीर फेमस थी। अब आते हैं question number twelve. Question number twelve है dash women go to stay mother's house during pregnancy. कौन सी वो औरत जो होती थी, वुमेन जो होती थी, महिला जो होती थी, वो अपने माँ के घर जाया करती थी प्रेगनेंसी के दौरान में। तो अमेरिकन वुमेन नहीं, ऑस्ट्रेलियन नहीं, नन ऑफ these नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा सिलेटी। याद रखिएगा इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही होगा, सिलेटी वुमेन। और ये सिलेटी क्या है, तो सिलेटी जो है ना बांग्लादेश में एक जगह है, उसी का नाम है सिलेटी, है ना। तो वहां की जो औरत होती थी ना वो अपने माँ के घर जाया करती थी। सिलेटी के बारे में इसीलिए बात हो रहा है, इसके बारे में बात इसीलिए हो रहा है क्योंकि ये जो चाइल्ड is born है उसमें जो है इस, इस जगह के बारे में चर्चा किया गया है। यहाँ पे अगर ऑप्शन नंबर इंडियन वुमेन दे और सिलेटी ना दे तो वो भी सही होगा, क्योंकि इंडियन वुमेन भी जो है, वुमेन जो है वो भी जाया करती थी, ठीक है ना। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं question number thirteen. Sylheti women and her child are given new dress on the dash day of the birth. उनको जो है नया ड्रेस कब मिलता था सिलेटी वुमेन को और उनके सिलेटी वुमेन को और जो उनके बच्चे, उनका जो बच्चा होता था उन्हें जो है नया ड्रेस कब मिलता था? तो सिक्स्थ डे में नहीं, एट्थ डे में नहीं, नाइन्थ, नाइन्थ डे में नहीं, सेवेंथ डे में, है ना, सातवें दिन उनको नया नया ड्रेस मिलता था। चलिए अब आते हैं question number fourteen. Question number fourteen है Generally a pregnant women is sent to her dash home for child birth. खासकर आमतौर पर, जनरली मतलब आमतौर पर प्रेग्नेंट वुमेन जो होती थी इज सेंट, उन्हें भेज दिया जाता था to her dash home for child birth. बच्चे के जन्म के लिए उन्हें कहाँ भेज दिया जाता था? चाइल्ड बर्थ के लिए यानी बच्चे के जन्म के लिए उन्हें कहाँ भेजा जाता था? रिलेटिव्स के यहाँ नहीं, डॉक्टर के यहाँ नहीं, नन ऑफ these नहीं, पेरेंट्स के यहाँ। यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही, माता पिता के घर भेज दिया जाता था। भेज दिया जाता था नहीं, भेज दिया जाता है। आप हम भी देखते हैं, हम लोग भी देखते हैं, है ना, हम लोग के यहाँ भी होता है, है ना। चलिए अब आते हैं question number fifteen. Question number fifteen है, in dash society child birth is a family affair. कौन से सोसाइटी में जो है ना चाइल्ड बर्थ जो होता था वो फैमिली अफेयर, मतलब सभी लोग बहुत ज़्यादा जो है उसमें खुश होते थे, है ना, ये सभी लोगों के लिए एक अच्छा मौका होता था, खुशी का मौका होता था। वो कौन से सोसाइटी में ऐसा? तो अभी भी आपको फोटो नज़र आ रहा होगा, इसका फोटो हम लोग इससे पहले भी देखे हैं। यानी ट्रेडिशनल सोसाइटी में जो है ना चाइल्ड बर्थ वो एक फैमिली अफेयर हुआ करता था, यानी traditional society, option number C. आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, infant and infants and mothers dash rate is greater in traditional birth. माँ का और बच्चे का कौन सा रेट यानी किस तरीके का क्या मतलब जो है ग्रेटर होता है, बहुत ज़्यादा होता है ट्रेडिशनल बर्थ में। पारंपरिक जो बर्थ होता है, बच्चे का जन्म होता है, उसमें मोर्टालिटी, मोर्टालिटी कहने का मतलब है उसका जो मृत्यु दर होता है ना, चाहे बच्चे का मरने का दर हो या माँ के मरने का दर हो, बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है पारंपरिक बच्चे के जन्म में, है ना, उसमें बहुत ज़्यादा जो है दिक्कत होता है और इसमें मरने का जो रेट है वो बढ़ जाता है। यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। अब आते हैं question number seventeen. Question number seventeen है, in traditional society the naming ceremony is held when baby is. नामांकन किया जाता था बच्चे का ट्रेडिशनल सोसाइटी में कब किया जाता था वो पूछ रहा है। ट्रेडिशनल सोसाइटी में बच्चे का नेमिंग सेरेमनी, नामांकन कब किया जाता था? तो वो किया जाता था बच्चे के सेवेंथ डे पे, यानी कि सेवन डेज ओल्ड, जब बच्चा सात, सात दिन पुराना, सात दिन का हो जाता था तब किया जाता था, है ना। चलिए हम लोगों के यहाँ छः दिन पे होता है और बांग्लादेश में क्या होता है ट्रेडिशनल सोसाइटी, वहीं के बारे में बात किया गया तो वहाँ जो है सात दिन पर, है ना। अब आते हैं question number eighteen. Question number eighteen है, a dash women has to observe various taboo ritual and customs. यहाँ पे कह रहा है कि कौन वुमेन जो है उसे जो है ना एक धार्मिक संस्कार के अंदर जो है एक सीमा में रखा जाता था, उन्हें बहुत से ऐसे काम होते थे जो करने के लिए रोका जाता था, वर्जित था उन लोगों को। तो यहाँ पे आपको फोटो से नजर आ रहा है ना, a pregnant women has to observe various taboo. Taboo मतलब हो गया वर्जित, रिचुअल मतलब हो गया वही धार्मिक संस्कार, और कस्टम्स मतलब हो गया एक सीमा, यानी एक उनको एक धार्मिक संस्कार के अंतर्गत जो है ना एक सीमा में रखा जाता था और उन्हें वर्जित था बहुत से ऐसी चीज़ों को करना। तो a pregnant women has to observe various taboo ritual and customs, option number A जो है उसका सही आंसर होगा।
अब आते हैं question number 19। Question number 19 है the doctor who is specialised, वो डॉक्टर जो स्पेशलाइज्ड होती है in women disease and reproductive issues, वो डॉक्टर जो महिलाओं के प्रॉब्लम, महिलाओं की समस्या के लिए स्पेशलाइज्ड होती है, है ना, उसमें स्पेशल, स्पेशलिस्ट होती है, ठीक है, उन्हें क्या कहते हैं? तो उनको जो है कहा जाता है, यहाँ पे ऑक्यूलिस्ट नहीं होगा, इसका मतलब होता है आंख के जो विशेषज्ञ होता है ना उन्हें कहा जाता है, ठीक है। कार्डियोलॉजिस्ट नहीं होगा, इसका ये जो है ना दिल के विशेषज्ञ, मतलब हृदय रोग विशेषज्ञ जो होते हैं, हार्ट स्पेशलिस्ट, उनको कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी जो दिख रहा है ना नेफ्रोलॉजिस्ट, ये भी नहीं होगा, ये जो किडनी के विशेषज्ञ होते हैं नेफ्रोलॉजिस्ट, उन्हें ही कहा जाता है ना। अब बच गया ऑप्शन नंबर सी यानी गायनोकोलॉजिस्ट, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है यही होगा। महिलाओं का जो भी प्रॉब्लम समस्या होता है, है ना, उनकी जो भी पर्सनल प्रॉब्लम वगैरह है या कोई भी डिजीज़ है, तो उसको जो है उसके जो डॉक्टर होते हैं स्पेशलिस्ट, उनको कहा जाता है गायनोकोलॉजिस्ट, याद रखेंगे। चलिए अब आते हैं question number 20। Question number 20 है in dash children under the age of 5 और 6 are looked after by the whole family. मतलब कहाँ जो है बच्चे जब चार पाँच, चार पाँच साल के रहते हैं तो उनको जो है पूरे परिवार के द्वारा जो है लुक्ड आफ्टर किया जाता है, मतलब उनका देखभाल किया जाता है, पूरे परिवार उनका बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, पूरा परिवार है ना, चाहे चाचा चाची, दादा दादी, नाना नानी, जो भी जो उसके घर में है वो सब लोग क्या करते हैं, उनका बहुत ज़्यादा देखभाल करते हैं, ख्याल करते हैं। ये कहाँ होता है? तो इन बांग्लादेश, बांग्लादेश में जो है ना, in Bangladesh children under the age of 5 और 6 are looked after by the whole family, है ना, उन-, वहीं के बारे में बात किया गया था a child is born जो है प्रोज उसके अंदर, है ना, तो इसीलिए ये ऑप्शन होगा। चलिए हमारा क्वेश्चन नंबर 21 है, in many traditional society the relationship between mother and child is more important than that between, यानी कि इन मैनी ट्रेडिशनल सोसाइटी मतलब बहुत से सोसाइटी में, सोसाइटीज में क्या होता है, the relationship रिश्ता जो है बिटवीन, अ, मदर एंड चाइल्ड, यानी बच्चे और माँ के बीच का जो रिश्ता होता है is more important, है ना, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, होता है then that between, वो किसके बीच का रिश्ता जो है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, मतलब माँ और बच्चे के रिश्ते से ज़्यादा इंपॉर्टेंट, रिश्ते से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ब्रदर एंड सिस्टर नहीं, mother and child, students and teacher, यहाँ पर बात हो रहा है कि हस्बैंड एंड वाइफ, यानी कि इसमें बताया गया है इस प्रोज में कि हस्बैंड एंड वाइफ का जो रिश्ता होता है ना उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है माँ और बच्चे का रिश्ता, है ना, ये a child is born prose में बताया गया, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो अब देखते हैं, अब हमारा यहाँ पर क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म हो चुका है, यानी कि 21 क्वेश्चन है और ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो आप एक बार इस सारे क्वेश्चन को जो है ना अच्छे से पढ़ेंगे और समझेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन रटने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, आप समझ गए होंगे। तो इन सारे क्वेश्चन को जो है आप अगर समझ गए हैं तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप बिल्कुल इसका आंसर सही सही करके आएंगे। Thanks for watching, please like, share, comment and subscribe my channel. मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.